वीक बाजार है थोड़ा आज के लिए, पर बड़ा आईपीओ खुलने जा रहा है Aditya Birla sun life AMC, क्या राय देंगे इस पर सर?
लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए खरीदारी करने की राय है IPO में। शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर्स अवॉइड भी कर लें लिस्टिंग गेन के लिहाज से तो कोई हर्ज नहीं। दो वजह से कि मार्केट के मूड माहौल को देखते हुए और कंपनी के जो IPO के वैल्यूएशंस उसको देखते हुए। ये एकदम जेरोक्स कॉपी है यूटीआई एएमसी का। यूटीआई एएमसी में आपको याद होगा दीप, हमने सिर्फ शॉर्ट टर्म के लिहाज से और लिस्टिंग के लिहाज से अवॉइड करने की राय दी थी और कहा था कि लॉन्ग टर्म के लिए लगाई है।
यस यस
और यूटीआई का आईपीओ सुस्त लिस्ट हुआ, थोड़ा नीचे भी आया, काफी समय वहां बिताया और उसके बाद वापस चल पड़ा।
और वहाँ से यस
मुझे लगता है वही कहानी Aditya Birla Sun Life mutual fund के IPO में भी होने की संभावना है। संभावना है, एग्जैक्ट होगा नहीं होगा पता नहीं। लॉन्ग टर्म के लिए अप्लाई करना है, क्यों करना है? पहली चीज तो सबसे बढ़िया चीज कि ये इंडस्ट्री पसंद है मुझे। इंडस्ट्री में बहुत ग्रोथ है, मतलब ये कुछ नहीं हुआ अभी तक जो इंडिया में आपने देखा है ना, ये कुछ नहीं है। आप डेटा कंपेयर करके देखिए डेवलप कंट्रीज से, बाकी देशों से, हम अभी तक कुछ नहीं, हम मतलब हमारे यहाँ इक्विटी में कुछ है ही नहीं, हुआ ही नहीं है। पाँच करोड़ अकाउंट में क्या होता है, मतलब पाँच करोड़ नए आ गए तो कौन सा फर्क पड़ गया? अभी भी सत्तर अस्सी करोड़ लोग ऐसे हैं जो इक्विटी मार्केट टेस्ट करना बाकी है, म्यूचुअल फंड्स के बन, इन्वेस्टर बनना बाकी है। तो इंडस्ट्री ग्रो करेगी तो नेचुरली जो सबसे पुराने सबसे बड़े प्लेयर्स है, चौथी सबसे बड़ी म्यूचुअल फंड हाउस है ये, नाइन्टी थ्री नाइन्टी फोर से है कारोबार में, नाइन्टी फाइव से बड़ा एक्सपीरियंस है।
यस
तो पहली चीज़ तो है कि इंडस्ट्री की ग्रोथ है, दूसरा स्ट्रॉन्ग प्रमोटर्स है, बिरला ग्रुप, सन लाइफ, दोनों ही अपने आप में टॉप है और क्वालिटी मैनेजमेंट है, बाला सर हैं, गजब का फंड मैनेजमेंट, पाटिल साहब हैं, बहुत बढ़िया फंड मैनेजमेंट टीम है और कई बार लगातार बेहतरीन परफॉर्मेंस के लिए इन्होंने अवार्ड जीते।
वहाँ पे तो कोई
तो दोनों ही फंड मैनेजमेंट भी और प्रमोटर्स भी लाजवाब है। अब नेगेटिव क्या है, थोड़ा सस्ता देना चाहिए, थोड़ा देना, नो डाउट उन्हें पता है बिकेगा, आराम से बिकेगा, आ, ऐसा नहीं कि मुश्किल है कि और इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स ले भी लेंगे, लेकिन मुझे लगता है थोड़ा सस्ता है ना, आठ दस परसेंट सस्ता करते हैं ना, और चूंकि ऑफर फॉर सेल है, कोई फंड को तो पैसा चाहिए नहीं, कंपनी को चाहिए नहीं, cash rich company, cash generating, free cash flow गजब के है।
एक्सपेंसिव जी।
सो यहाँ कंपनी को तो पैसा चाहिए नहीं, एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर्स को चूंकि निकलना है सन लाइफ को और थोड़ा बहुत बिरला ग्रुप भी उसमें बेचा है, सो मेरे ख्याल से थोड़े रीजनेबल वैल्यूएशन रखते हैं, स्पेशली जब आप आईपीओ नहीं ला रहे हो, प्रमोटर बेचा तो मेरी इच्छा होती है और सस्ता रखना चाहिए, वो ठीक है, बट अदरवाइज ठीक है।
यस हम्म
अगर आप तीन साल का व्यू लेंगे तो आपको ठीक लगेगा, तीन हफ्ते का व्यू लेंगे तो महंगा लगेगा। हाँ। हम ये चाहते हैं कि लिस्टिंग पे पैसा बने इन्वेस्टर का, कम से कम पंद्रह बीस परसेंट की जगह रहे, बट ठीक है, वो वो एक चीज है। और दूसरी चीज है कि चूंकि अभी भी इनकी प्रमोटर्स की स्टेक घटकर एटी सिक्स हाफ परसेंट होगी, तो साढ़े ग्यारह परसेंट के आसपास पचहत्तर परसेंट लानी है, तो अगले तीन साल में स्टेक और कंपनी को कम तो करनी पड़ेगी, तो वो थोड़ा सा माइंड में रहता है।
ओवरहैंग रहेगा।
दूसरी एक और बात है कि इंडस्ट्री के मुकाबले में और लिस्टेड दूसरे पीयर्स के मुकाबले में थोड़ी सी growth <coughs> Aditya Birla Sun Life mutual fund की तीन साल में कम रही है। अगर यही आप पंद्रह साल बीस साल का देखेंगे लंबा होराइजन तब तो बहुत फर्स्ट क्लास है। पिछले दो तीन साल में ग्रोथ थोड़ी सी कम हुई है, तो ये हल्के फुल्के थोड़े बहुत नेगेटिव है। आ, अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं बिल्कुल आप होल्ड अप्लाई कर लीजिए लॉन्ग टर्म के लिए, और तब आपको पाँच पच्चीस रुपए ऊपर नीचे लिस्ट हो फर्क नहीं पड़ता। शॉर्ट टर्म सिर्फ लिस्टिंग के लिहाज से, मुनाफा कमाने के लिहाज से कर रहे हैं तो आप लिस्टिंग होने के बाद भी खरीद सकते हैं। व्यू लॉन्ग टर्म का रखें और लगा लें।
ठीक है सर, तो लॉन्ग टर्म के लिए जरूर पैसे लगाएं।